हेलो दोस्त, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे। ठीक है मित्र, तो आज एक नए वीडियो लेकर आपके सामने फिर उपस्थित हुआ हूँ मित्र। और ये जो वीडियो है, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। और ये जो वीडियो आज का है वह वन लाइनियर के रूप में है, वन लाइनियर तथ्य के रूप में आपके सामने ये वीडियो प्रस्तुत किया गया है। तो जैसा कि हम आपसे पहले कहते चले आ रहे हैं कि मेरे दो वीडियो हमेशा आएंगे, एक अवधारणात्मक तथ्य के रूप में और एक वन लाइनियर तथ्य के रूप में वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। आज की जो मेरी टॉपिक है वह यह है कि प्राचीन काल में जो विद्वान हुआ करते थे उनके आश्रयदाता कौन थे। तो प्राचीन विद्वान यानी प्राचीन इतिहास से संबंधित जितने भी प्रमुख विद्वान थे और उनके दरमियान जो उनके राजा थे वो कौन थे, तो उसी पर चर्चा करना है। ठीक है मित्र, और यहाँ से अक्सर प्रश्न आते रहते हैं, तो उनको एक जगह मैंने कलेक्ट करके आपके सामने प्रस्तुत किया हूँ ताकि आपको एग्ज़ाम देते समय रिवाइज करने में आसानी हो और पढ़ने समय भी आसानी हो। देखिए मित्र, जो यहाँ पे प्राचीन काल संबंधित जितने भी विद्वान हैं, एक विद्वान का काम क्या होता था? एक विद्वान का काम यही होता था कि वह रचनाओं अपने समय उन सारी रचनाओं को लिखता था जिसके माध्यम से किसी राजा के व्यक्तित्व के बारे में पता चले और ख़ासतौर उस समय समय के सापेक्ष उस समय समाज की स्थिति कैसी थी उसके बारे में पता चले। ठीक है, तो ये किसकी भूमिका होती थी? विद्वानों की भूमिका होती है। तो ये भी मुझे जानना आवश्यक है कि आखिर में उस शासक के समय वो विद्वान कौन हुआ करते थे। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हम आपको शासक और उसके अधीन रहने वाले विद्वानों के बारे में, अधीन रहने का मतलब जिन जिनको उन्होंने आश्रय दिया था, उनके संदर्भ में चर्चा करेंगे। बाकी उनकी रचना उनकी रचना कौन थी इसके संदर्भ में चर्चा नहीं करेंगे। उसका एक अलग वीडियो आएगा कि प्रमुख विद्वानों की कौन कौन सी रचनाएं हैं, उसका एक अलग वीडियो बनेगा। यहाँ बस प्राचीन इतिहास के संदर्भ में बस उन विद्वान उन विद्वानों का नाम और वो किस शासक के अधीन रहकर काम करते थे या किस शासक ने उनको आश्रय दिया हुआ था, उसके संदर्भ में यहाँ पर हम बात करेंगे। ठीक है मित्र, आइए देखते हैं कि वो कौन-कौन विद्वान थे और वो किस शासक के समकालीन थे। ठीक है, तो यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, इसको ध्यानपूर्वक सुनिएगा। देखिए, आप जानते हैं प्राचीन इतिहास की अगर बात कर ली जाए तो प्राचीन इतिहास में मित्र दो ऐसे शासक आते हैं जिसके समय विद्वान बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। एक शासक का नाम आता है चंद्रगुप्त द्वितीय का और दूसरा शासक आता है परमार शासक मुंज का। लेकिन मुंज के बारे में उतनी चर्चा तो नहीं होती है, लेकिन चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में तो चर्चा होती है कि उनके समय जो हुआ करते थे, नौ रत्न हुआ करते थे, यानी कि नौ विद्वान हुआ करते थे। ठीक है तो ये प्राचीन इतिहास में दो शासक का नाम आप ज़रूर याद करिए, करिएगा, एक परमार शासक मुंज का और एक गुप्त वंश शासक चंद्रगुप्त द्वितीय का। ठीक है तो यहाँ पे देखते हैं, ज़्यादातर चर्चा चंद्रगुप्त द्वितीय के ही बारे में होती है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कौन कौन रहते थे? देखिए, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कालिदास रहता, रहते थे, वराहमिहिर रहते थे, ब्रह्मगुप्त रहते थे, आर्यभट्ट रहते थे, धन्वंतरी रहते थे और वीरसेन सावसेव रहते थे। तो ये इतने नाम आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, प्रमुख जो भी विद्वान हैं उनके नाम यहाँ दिए गए हैं, कालिदास, वराहमिहिर, ब्रह्मगुप्त, आर्यभट्ट, धन्वंतरी, वीरसेन, ये सब चंद्रगुप्त द्वितीय या विक्रमादित्य के शासनकाल में रहा करते थे। और फाह्यान, फाह्यान भी था। फाह्यान क्या था? एक विदेशी यात्री था जो चीन से आया हुआ था। किसके समय? चंद्रगुप्त द्वितीय के समय। ठीक है, अगला देख लेते हैं, यहाँ पे दिया है जैनाचार्य हेमचंद्र। तो हेमचंद्र ये कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया मित्र, ये जो हेमचंद्र थे, ये हेमचंद्र चालुक्य वंश जो गुजरात के नरेश थे, वो जय सिंह के दरबार में रहा करते थे। किसके दरबार में? जय सिंह के दरबार में रहा करते थे। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा कि हेमचंद्र किसके दरबार में रहते थे, तो जय सिंह के दरबार में रहते थे। एक शासक, एक विद्वान का नाम आता है वसुमित्र। वसुमित्र का आपने नाम सुना होगा, जो चौथी बौद्ध संगीत के क्या थे, चौथी बौद्ध संगीत के एक तरीके से अध्यक्ष थे। तो वसुमित्र किसके समय थे? कनिष्क के समय थे। चरक किसके समय थे? कनिष्क के समय थे। अश्वघोष किसके समय थे? ये कनिष्क के दरबारी कवि हुआ करते थे। तो ये तीन विद्वान वसुमित्र, चरक और अश्वघोष किसके समय थे? कनिष्क के समय थे। इसके अलावा यहाँ पे देखते हैं नागा अर्जुन। नागा अर्जुन जिसको भारत का आइंस्टीन कहा जाता था, तो नागा अर्जुन भी किसके समय रहते थे? कनिष्क के समय रहते थे। तो इन चारों विद्वानों का नाम आप एक बार से फिर से सुन लीजिए, वसुमित्र, चरक, अश्वघोष और नागार्जुन। ये चारों विद्वान किसके समय रहते थे? कनिष्क के समय रहते थे। अश्वघोष की रचनाएं बहुत फेमस फेमस है, जैसे सौंदर नंदम उनकी रचना है, और एक उनकी जो रचना है अश्वघोष की, एक बुद्ध चरित उनकी रचना है। तो रचना संदर्भ में एक वीडियो अलग से आएगा, यहाँ बस आप जान लीजिए कि कौन विद्वान किस शासन, किस शासक के समय रहते थे। तो आइए देखते हैं बौद्ध भिक्षु उपगुप्त। ये देखिए उपगुप्त, उपगुप्त का नाम आपने सुना होगा। इन्हीं के सलाह पर जो अशोक थे वह युद्ध धर्म छोड़कर बौद्ध धर्म को अपनाए हुए थे। ठीक है, तो उपगुप्त किसके समय रहते थे? अशोक के समय रहते थे। कलहड़, कलहर जो होते थे, जो कलहड़ थे, ये लोहार वंशी कश्मीर नरेश जय सिंह और हर्ष, दोनों के समय रहते थे। ध्यान में रखिएगा, जय सिंह एक यहाँ पर है चालुक्य नरेश में, ठीक है, जो गुजरात का था, और एक जय सिंह लोहार के वंश में शासक का नाम मिलता है, और यहाँ पे हर्ष भी है। तो कल्याण इन्हीं के दरबार में रहते थे, जय सिंह और हर्ष, जो कश्मीर कश्मीर में लोहार वंश लोहार वंश के अंतर्गत इनके दरबार में रहते थे। आप जानते हैं कश्मीर में तीन वंशों का चर्चा मिलता है, कहाँ? राजतरंगिणी में, एक उसमें कारकोट वंश, लोहार वंश और दुर्बल वंश। तो जो कल्हण थे जिनके द्वारा राजतरंगिणी पुस्तक लिखी गई थी, वो जयसिंह और हर्ष के समय लिखी गई थी। क्लियर? इसके बाद देखिए धनिक, ये भी आपके एग्जाम पूछा गया है कि धनिक किसके समय थे, तो ये परमार नरेश मुंज व सिंधुराज के समय थे। तो सिंधुराज किसको कहा जाता था? सिंधुराज भोज महान को कहा जाता था। और मुंज कौन थे? ये मुंज जो थे ये परमार वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली एवं प्रतापी शासक हुआ करता था, उसी के दरबार में थे धनिक। अगला देख लेते हैं बिल्हण। बिल्हण ये भी इंपॉर्टेंट है। बिल्हण सोलंकी नरेश राजा कर्णदेव, ठीक है, कर्णदेव ने क्या दिया था? इनको संरक्षण दिया था। और ये चालुक्य नरेश विक्रमादित्य थर्ड के क्या थे? राजकवि थे। तो विक्रमादित्य जो छठ जो छठवें विक्रमादित्य थे उनके राजकवि थे, और कर्णदेव ने इनको क्या दिया था? संरक्षण दिया था। इसका मतलब इसका मतलब ये है कि बिल्हण आप जान लीजिए कर्णदेव और विक्रमादित्य दोनों के समय थे, और किस वंश के? सोलंकी के वंश से, गुजरात के सोलंकी हैं, ठीक है। तो सोलंकी के भी चाणक्य हुआ करते थे, तो उनके भी समय ये रहते थे, ठीक है। कौन रहते थे? बिल्हण रहते थे। तो ये आप मत भूलिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। रवि कीर्ति, रवि कीर्ति का एग्जाम में कई बार चर्चा हुआ था। ये वही रवि कीर्ति हैं जो पुलकेशियन के दरबार में रहते थे, और इनके इन, इन्हीं के द्वारा जो है पुलकेशियन हर्षवर्धन और पुलकेशियन नरसिंह वर्मन के युद्धों के बारे में बताया गया है। किसने बताया है? रवि कीर्ति ने बताया। तो रवि कीर्ति किसके दरबार में रहते थे? पुलकेशियन द्वितीय के दरबार में रहते थे। तो ये आप जान लीजिएगा। अगला देखते हैं विज्ञानेश्वर। ये देखिए आपके एग्जाम में ये भी कई बार पूछा है, विज्ञानेश्वर किसके समय रहते थे? विक्रमादित्य छठवें भाग, यानी कि विक्रमादित्य छठ छठवें विक्रमादित्य के शासनकाल में विज्ञानेश्वर रहते थे। तो विज्ञानेश्वर और बिल्हड़ दोनों विक्रमादित्य छठवें विक्रमादित्य के समय रहते थे, ठीक है। तो ये ये जो शासक हैं ये भी किसके शासक हैं? ये कल्याणी के चालुक्य के शासक थे। तो ध्यान में रखिएगा, ये विज्ञान विज्ञानेश्वर और बिल्हड़ दोनों किसके समय थे? विक्रमादित्य छठ, यानी कि छठवें भाग के थे। विक्रमादित्य फर्स्ट, विक्रमादित्य द्वितीय, इसी तरीके से कई विक्रमादित्य के नाम मिलते हैं। तो ये विक्रमादित्य छठवें के रूप में यहाँ ये क्या थे?
कवि थे। इसके बाद आता है जीमूतवाहन। जीमूतवाहन की एक बहुत प्रमुख रचना है दायभाग। जी हाँ, दायभाग ये पाल वंश के अंतर्गत आते हैं। इनके मतलब जिस समय पाल वंश का शासन चल रहा था, ये बंगाल में एक राजा भी थे और एक कवि भी थे। ठीक है, तो ये पाल वंश के दरमियान में इनकी चर्चा आती है, ये बंगाल के रहने वाले थे। ठीक, अगला आता है धनपाल। धनपाल की बात कर रहे हैं तो धनपाल किसके समय रहे? ये परमार वंशी राजा भोज के दरबार में थे। ठीक है, परमार वंशी शासक भोज के दरबार में रहते थे। कौन? धनपाल। तो ये भी आप याद कर लीजिएगा कि धनपाल किसके दरबार में रहते थे? धनपाल परमार वंशी शासक भोज के दरबार में रहते थे। ठीक है मित्र, ये सब आप जरूर पढ़िएगा, ये आपके एग्जाम में आए हुए प्रश्न हैं। ठीक है, तो परमार वंश के शासक भोज के दरबार में रहते थे। इसके बाद अगला जो दरबारी कवि थे वो कौन थे? जयदेव। तो जयदेव किसके समय के थे? ये लक्ष्मण सेन के समय थे। जयदेव कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है मित्र। तो जयदेव जो थे ये लक्ष्मण सेन के समय रहते थे। सेन, सेन मतलब आप पाल वंश के खत्म होने के बाद एक सेन वंश आता है जिसमें लक्ष्मण सेन, विजय सेन और बल्लाल सेन हुआ करते हैं। तो उसी में जयदेव किस सेन के शासक के समय रहते थे? तो आपको याद करना होगा कि जयदेव लक्ष्मण सेन के दरबारी कवि हुआ करते थे। क्लियर, इंपॉर्टेंट है ये भी। अगला देख लेते हैं, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट है श्रीधर। यहाँ पे देख लेते हैं श्रीधर। तो श्रीधर किसके समय थे? लक्ष्मण सेन के समय थे। किसके समय के थे? लक्ष्मण सेन के समय थे। जयदेव किसके समय के थे? लक्ष्मण सेन के समय थे। ठीक है, तो ये भी आप याद करिएगा। धोई एक कवि थे, इनको भी याद कर लीजिएगा, ये लक्ष्मण सेन के समय थे। हलायुध ये किसके समय के थे? तो लक्ष्मण समय के थे। ठीक है, लक्ष्मण सेन के समय थे। अब आते हैं लक्ष्मीधर। देखिए मित्र, ये लक्ष्मीधर आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि लक्ष्मीधर किसके समय थे या किसके दरबारी कवि थे। तो लक्ष्मीधर जो थे ये गढ़वाल वंश के शासक गोविंद चंद्र और जयचंद्र दोनों लोगों के समय थे। ठीक है, याद कर लीजिएगा, लक्ष्मीधर जो थे गोविंद चंद्र और जयचंद्र दोनों के समय रहे थे। इसके बाद आता है एक जो है बौद्ध विद्वान दिनांग। तो ये बहुत कम आप लोगों ने सुना होगा कि बौद्ध विद्वान दिनांग किसके समय रहते थे। तो ये दिनांग जो थे ये समुद्रगुप्त के समय रहते थे। हालांकि दिनांग के बारे में बहुत कम पूछा गया है, लेकिन एक अगला और कवि है समुद्रगुप्त के समय, उनका नाम है हरिसेन। तो हरिसेन के बारे में कई बार पूछा गया है। तो हरिसेन किसके दरबारी कवि थे? समुद्रगुप्त के बारे में। ठीक है, यानी समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे। और दिनांग भी किसके था? समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त कौन था? वही जिसको भारत का नेपोलियन कहा जाता था। और ये किसने कहा था? विसेंट स्मिथ ने कहा था। क्लियर, ये चीज़ आप जानते रहिएगा। इसके बाद एक और है समुद्र, उनको कहा जाता है वसुबंधु।
तो वसुबंधु भी किसके समय थे? समुद्रगुप्त के समय दरबारी कवि हुआ करते थे। ठीक है, पूछा कौन गया ज़्यादातर? हरिषेण के बारे में पूछा गया है, लेकिन दिनांग और वसुबंधु के बारे में कम पूछा गया है। ठीक है, लेकिन जानते रहिए आप कि ये भी दरबारी कवि थे। इसके बाद है परिमल। परिमल यानी कि ये परमार नरेश जो थे, ये मुंज और सिंधुराज दोनों के समय थे। यानी कि मुंज और भोज महान, जिसको सिंधुराज कहा जाता था, उसके समय परिमल थे, जिनको पदमगुप्त के भी नाम से जाना जाता था, जिनको पदमगुप्त पदमगुप्त इनकी रचना थी, परिमल परिमल की पदमगुप्त इनकी रचना थी, जबकि ये परमार नरेश और सिंधुराज यानी भोज महान के समय ये रहा करते थे। कौन? परिमल। तो परिमल मत भूलिएगा, ठीक है। इसके अलावा आपने देखा था कि जो धनपाल थे, धनंजय थे, ये सब भी किसके समय थे? मुंज के समय थे। और किसके समय थे? भोज महान के समय थे, ठीक है। यहाँ पे लिखा गया है ना धनपाल, देखिए धनपाल लिखा गया है, परमार वंश के शासक थे, तो यहाँ पे धनपाल है और यहाँ पे कौन है? परिमल है, ठीक। तो धनपाल और परिमल दोनों को याद करिएगा। इसके अलावा धनंजय, तो ये धनंजय भी बहुत इंपॉर्टेंट है। धनंजय भी किसके समय रहते थे? मुंज शासक के समय रहते थे। ध्यान में रखिएगा मित्र, जो ये धनंजय है, यही धनंजय को आगे चलकर भोज महान नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? भोज महान शासक। और किस वंश का शासक था? परवार, परमार वंश का शासक था, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखिएगा, धनंजय मुंज के दरबार में रहता था, ठीक है। जैसे परिमल था और जैसे धनपाल था, वैसे धनंजय भी मुंज के दरबार में रहता था, और इसी को भोज महान कहा जाता है, ठीक है। एक ये कई बार एग्जाम में पूछा गया डंडी, तो डंडी किसके समय था? ठीक है, तो इसको डंडी या डांडी दोनों कहा जाता है। ये कई बार पूछा गया है। ये कांची नरेश नरसिंह वर्मन के समय रहता था। किसके समय? कांची नरेश नरसिंह वर्मन के समय रहता था। एक्चुअली में इसका नाम है नरसिंह वर्मन द्वितीय, नरसिंह वर्मन द्वितीय के समय ये रहता था। क्लियर। अगला हम देख लेते हैं वाक्पति राज। वाक्पति राज ये किसके दरबार में रहते थे? तो ये यशोवर्मन के समय रहते थे। वही यशोवर्मन जो मिहिरकुल से युद्ध लड़ा हुआ था और जो मिहिरकुल को परास्त किया रहता था, ठीक है। और इस बात की जानकारी हमको कहाँ से मिलती है? इस बात की जानकारी मंदसौर अभिलेख से मिलती है, ठीक है। इसके बारे में मैंने चर्चा किया था एक बार। फिर आता है भवभूति, तो ये भवभूति, भवभूति कई बार पूछा गया है। तो भवभूति इंपॉर्टेंट है मित्र, तो भवभूति भी किसके समय थे? यशोवर्मन के समय रहते थे। क्लियर। इसके बाद देखते हैं महाकवि कंबन।
कंबन जो थे ये कुलोतुंग तृतीय के शासनकाल में रहते थे। कुलोतुंग तृतीय कौन था? कुलोतुंग तृतीय आपको पढ़ाया जाएगा, ये चोल वंश का शासक था और ये तब था जब चोल वंश पूरी तरीके से पतन हो चुका था। उस समय कुलोतुंग था और ये किस वंश का शासक था? ये चोल वंश का था, शासक था। और इसी के समय जो दरबारी कवि हुआ करते थे, महाकवि, उनका नाम था कंबन। क्या नाम था? कंबन। पूछा गया है, ठीक है, कि कंबन किससे रिलेटेड है? चोल वंश से थे। शासन कौन था? कुलोतुंग तृतीय। और ये कब था? जब चोल वंश पतन के कगार पे था। इसके बाद देखते हैं भारवी। भारवीय पल्लव वंश शासक विष्णुवर्धन के समय था। किसके समय था? विष्णुवर्धन के समय था। पल्लव वंश का शासक है ना, जैसे आप सुने होंगे श्री विष्णु, ठीक है, जो पल्लव वंश का संस्थापक था, तो उसी के समय कौन थे? भारवी। क्लियर। अगला देख लेते हैं ह्वेनसांग। ह्वेनसांग आप जानते हैं ये एक चीनी यात्री था जो हर्षवर्धन के समय आया था और जिसे शाक्यमुनि भी कहा जाता है विदेशी यात्रियों में। इसके बाद है बाणभट्ट, चर्चित है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। बाणभट्ट जो पुष्पभूति वंश हर्षवर्धन के राजकवि हुआ करते थे, तो बाणभट्ट फेमस है, हर्षवर्धन के दरबार में रहा करते थे। इसके बाद मतंग, ये कभी बहुत कम पूछा गया है, लेकिन पूछा नहीं गया, सबसे ज़्यादा इसी के बारे में पूछा गया। मतंग के बारे में एक आध बार क्वेश्चन कभी पूछा गया है, ये भी किसके दरबार में रहते थे? तो ये हर्षवर्धन के दरबार में रहते थे। इसके अलावा और भी थे, जैसे दिवाकर मित्र और मयूर, ये भी हर्षवर्धन के दरबार में रहा करते थे। इसके अलावा एक हैं चंदरवरदाई। जी हाँ, चंदरवरदाई जो थे ये पृथ्वीराज तृतीय यानी पृथ्वीराज चौहान या पृथ्वीराज तृतीय के समय ये रहा करते थे। कौन? चंदरवरदाई। क्लियर। एक और रहते थे, उनका नाम जो है यहाँ पे नहीं दिया गया है, उनका नाम था जयनायक। जयनायक भी एक जो थे ये भी पृथ्वीराज तृतीय के समय रहा करते थे और जयचंद्र के भी समय थे ये जयनायक। ठीक है, अब यहाँ पे देख लेते हैं, ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है श्री हर्ष। तो श्री हर्ष गढ़वाल वंशी शासक जयचंद्र के समय रहा करते थे, यानी ये इनका एक पर्सनल दरबारी थे श्री हर्ष। किसके दरबार में? जयचंद्र के दरबार में। और लक्ष्मीधर भी किसके दरबार में था? जयचंद्र के दरबार में। लक्ष्मीधर भी मैंने बताया, श्री लक्ष्मीधर देखेंगे तो गोविंद चंद्र जयचंद्र दोनों के दरबार में रहता था, जबकि श्री हर्ष जो था ये सिर्फ जयचंद्र के दरबार में रहता था। क्लियर। फिर है महावीराचार्य अमोघ वर्ष। कौन अमोघ वर्ष? अमोघ वर्ष वही जो राष्ट्रकूट का शासक था और उदारवादी शासक था, यानी कि जो ध्रुव थे, ध्रुव के बाद गोविंद तृतीय और गोविंद तृतीय के बाद कौन आया था? गोविंद तृतीय के बाद अगर आप देखेंगे तो यही अमोघ वर्ष आया था और ये राष्ट्रकूट का सबसे उदारवादी शासक था। ठीक है, ये उत्तर भारत पे अटैक नहीं करता है, इतना आप जानते रहना। इसके बाद जिनसेन, तो ये जिनसेन और महावीराचार्य ये दोनों किसके समकालीन थे? अमोघ वर्ष। और ये उदार क्यों नहीं था? क्योंकि भाई ये जैन धर्म था ना, ये जैन धर्म को स्वीकार किया था। और जैन धर्म वाले होते क्या हैं? वो अहिंसा के पुजारी होते हैं। तो जब अहिंसा के पुजारी होंगे तो क्या वो शस्त्र अस्त्र का प्रयोग करेंगे? कतई नहीं। समझ रहे ना इस बात को? तो समझते रहिएगा। तो ये फेमस राजकवि थे और इन राजकवि को विभिन्न प्रकार के जो वंश के फेमस शासक थे वह इनको आश्रय दिए हुए थे। ठीक है, इनको क्या दिए हुए थे मित्र? आश्रय दिए हुए थे। और इनके द्वारा तमाम प्रकार की रचना रचित की गई है, कई कई पुस्तक इनके द्वारा लिखी गई है। वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दिया जाएगा कि आखिर में जो प्राचीन काल के जो राजकवि थे इनके प्रमुख पुस्तकें कौन-कौन थी। हालांकि कुछ पुस्तकें का नाम मैंने आपको जब प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत बता रहे थे तो वहाँ पे बताया गया था, लेकिन एक स्पेशल वीडियो आएगा कि विभिन्न प्रकार के जो राजकवि हुआ करते थे दरबारी, उनके द्वारा कौन-कौन सी रचनाएं रचित गई, रचित की गई थी। ठीक है मित्र, तो इसी के साथ हम इस वीडियो का समापन कर रहे हैं। नेक्स्ट टाइम एक नए वीडियो के साथ फिर हम आपके सामने उपस्थित होंगे। इसी के साथ जय भारत, जय हिंद।